आज बात करते हैं कि वेल्डिंग कैसे करते हैं। अगर वेल्डिंग आंखों पर लग जाए तो उसे कैसे सही किया जा सकता है, वेल्डिंग का तरीका, प्रिकॉशंस, किस तरीके से वेल्डिंग करते हैं, ये सारी बातें आज इस वीडियो में करेंगे। तो हमारी वीडियो से जुड़े रहें और लास्ट तक देखें। कुछ वेल्डिंग मशीनें ऐसी रहती हैं जिसमें करंट या एम्पियर को इस तरीके से बढ़ाया जा सकता है। इसमें कम ज़्यादा एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर हटा के कर सकते हैं। और कुछ वेल्डिंग मशीनें ऐसी रहती हैं जिसमें एम्पियर को ऐसे घुमा के सेट कर सकते हैं। और छोटी वेल्डिंग मशीन में भी ऐसे। और इस तरीके की वेल्डिंग रोडें रहती हैं। और इस तरीके की वेल्डिंग रोडें welding machine के इस तरीके के होल्डर में लगते हैं। इसे प्रेस करके आगे का मुंह खुल जाता है और इसमें ऐसे लगा देते हैं। लेकिन इसका एक तरीका रहता है, इसे आगे से हल्का सा बेंड कर देते हैं ताकि चलाने में आसानी रहती है। और ये हेलमेट मुंह को, आंखों को, सबको बचाता है। इसे इस तरीके से लगाते हैं। ये दो तरीके से आपको प्रोटेक्ट करता है। ये काला कांच आपकी आंखों को बचाता है और ये सफ़ेद कांच काले कांच को ख़राब होने से बचाता है। अगर आपको हंसी आ जाए तो यह हंसी को भी छुपाता है। हाँ करो करो करो, बढ़िया आ रहा।
ये यूं करके।
अगर आप पतले मटेरियल को जोड़ रहे हैं तो उस पर करंट कम या एम्पियर कम की ज़रूरत होती है और जितना मोटा रहता है उतना ज़्यादा एम्पियर की ज़रूरत रहती है। वेल्डिंग से लोहे के पार्टों को जोड़ा जाता है और वेल्डिंग करने से पहले लोहे के पार्टों की टेकिंग करनी ज़रूरी रहती है। मतलब ऊपर नीचे एक एक टाका मार देते हैं और उससे सेट करके फिर लंबी वेल्डिंग कर देते हैं। और वेल्डिंग करते टाइम हाथ को हल्के से चलाना पड़ता है। अगर आपका मोटा पार्ट है तो ज़्यादा एम्पियर की, मतलब ज़्यादा करंट की और उतनी मोटी वेल्डिंग रॉड की ज़रूरत पड़ती है। और अगर हल्का पार्ट है तो पतली वेल्डिंग रॉड की और कम एम्पियर की ज़रूरत पड़ती है। जब आप वेल्डिंग करते हैं तो आपके मुंह पे एक हल्की सी तपिश लगती है, जलन रहती है मुंह पे, तो उसे सही करने के लिए आप रात को सोते समय एलोवेरा जेल का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपके मुंह की जलन, लालपन ये ख़त्म हो सकता है। आप जब धीरे धीरे काम करने लग जाएंगे तो आपको सब चीज़ों की समझ आ जाएगी कि कैसे हाथ चलाते हैं वेल्डिंग करते टाइम, कितने ऊपर रखते हैं, कितना नीचे रखते हैं, कितना एम्पियर किस चीज़ के लिए ज़रूरी रहता है। इस चीज़ में प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी रहती है। जब आप धीरे धीरे काम करेंगे तो आपको सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अगर आप वेल्डिंग के ऊपर वेल्डिंग कर रहे हैं तो जो पहले वेल्डिंग हुई हुई है उसके कार्बन को हटाना पड़ता है, छेनी से या कोई सी भी नुकीली चीज़ से पहले कार्बन को हटाना पड़ता है, फिर उसके ऊपर वेल्डिंग करें। वेल्डिंग करते टाइम आंखों का बचाव हेलमेट से करें, ये हो सके तो आंखों पे जो चश्मा आता है इसका वो भी लगा लें, इससे आपको ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलेगी। और लास्ट तक देखें कि क्या खाना चाहिए और लाइट लग जाए तो। जहां आग लगने का ख़तरा हो वहां वेल्डिंग मत करें, उस एरिए में वेल्डिंग मत करें जहां से आग लग जाए। और वेल्डिंग को गीले एरिए में मत करें, इससे आपको करंट लगने का ख़तरा हो सकता है। और वेल्डिंग करते टाइम हाथों में ग्लव्स पहने।
और अब बात करते हैं कि अगर आपकी आंखों में वेल्डिंग की लाइट लग जाए, मतलब वेल्डिंग करते टाइम आंखों में दर्द होने लग जाए, तो उसे कैसे सही करें। उसका
दर्द करे तो ऑक्सीजन लो 2 गिलास पानी के साथ।
<laughs> रुको रुको रुको,
आंखों में दर्द हो तो ये गोली खाओ।
वेल्डिंग से आंखों में दर्द होने के लिए Oxalgin DP गोली खाएं या रात को सोते समय गीले कपड़े को, ठंडे गीले कपड़े को आंखों पे लगा के रखें। राजा भाई तुम करो।